गुद मॉर्निंग, तो अब मैं तयार हूँ आपको दिखाने के लिए कि अपनी ब्लड शुगर कैसे करते हैं, ब्लड शुगर करने से पहले आप तयारी कर लें कि आपके पास सारी चीजे रेडी हैं, तो क्या चाहिए हमें, हमें मीटर चाहिए, मीटर है, लैंसिंग यह सब चीजे हैं और हम तयार हैं अपनी ब्लड शुगर तयार करने के लिए, आप सोचे होंगे यह क्या है, यह जो है इसकी क्या है, अगर आपको अपनी ब्लड शुगर कहीं और से चेक करनी हो, फिंगर के अलावा, तो आप यह क्या यूज करेंगे, तो हम लोग आज तो हम जोरा हैं, वानी और साबून की जरुवद है, कोई आपको अलखोल स्वाब या उन सब पयी चीज की जरुवरत नहीं है, बस यह पका करें, आपकी हाथ साफ हैं और आपने किसी तरह की मिठाई अपने खहला थों से नहीं खाई है, और कोई लोशन आपने हाथों पे लगाया है, तो मेरे हाथ एकदम साफ है, अब आप एक जगा देखेंगे कि आप अपने आपको कहाँ प्रिक करेंगे, तो आप यहाँ फिंगर टिप पे आगे प्रिक कर सकते हैं, पैड पे प्रिक कर सकते हैं, या साइड पे प्रिक कर सकते हैं, मैं हमेशा साइड पे करती हू क्योंकि जो पैड है इस पर बहुत nerve ending होती है और दर्थ जैदा होता है ऐसा मैंने सुना है तो मैं तो हमेशा side में ही करती हूँ आप प्रिक करने से पहले अपना meter तयार कर ले अपने meter को तयार करने के लिए आपको सिर्फ एक काम करना है और वो है, इस strip को इस के अंदर डाना और आपका meter तयार हो गया now meter तयार करने के पहले, आप अपनी lancing device तयार कर ले lancing device तयार करने के लिए आपको क्या करना है यह हटाया और यह lancet है जो इसके अंदर जाएगी तो जैसे ही इसके अंदर जाएगी आपको एक क्लिक की आवास सुनाई देगी आप देखिए सुनिये ध्यान से और नहीं सुनाई देगी ख्यार ये इसके अंदर चली गई है इतनी जोर की क्लिक नहीं हुई जितनी रगलर होती है और उसके बाद आप इसको बस इसको unscrew करेंगे और इसको खीच देंगे तो ये आपकी needle तयार है अब इसके उपर आपने ये वापस लगा दिया ताकि ये नजर नहीं आती और उस दिन में आपको बता रही थी पिछले उसमें की कैसे उसकी depth जो है आप set करते हैं तो इसकी depth मैंने 3 पे set कर रखी है ये side की जो knob है ये आपको बताती है आपको कितना अपने आपको deep prick करना है तो आप इसको एक से लेके इसमें 5 तक हैं 4 तक हैं कि आप 4 तक deep कर सकते हैं प्रिक कर सकते हैं तो मैंने इसकी तीन पर रखी हुई है डीप प्रिक करने के लिए और अगर आप प्रिक करें और बहुत ज्यादा खून निकले इसका मतलब आप उसको कम कर दें अगर आप प्रिक करें और खून नहीं निकले इसका मतलब आपने डीप इनफ प्रिक नहीं कि और ये अब देखिए blood ढूंड रहा है, इसमें एक छोटी सी blood की वह आपको नज़र आएगी, तो ये तयार है, अब हम इसको अपनी side पे यहाँ पर लगाएंगे, और इसको थोड़ा सा pressure लगा के और इसको ये जो button है इसको दबाऊंगी और जैसी button दबाऊंगी इसको prick करेग ये पही हो गया, अब देखिए, अच्छे से इतना सा खून की ज़र्ण है और ये निकलाया, अब आपको इसको इसको इसके पास में ले जाने की ज़र्ण है, खून इसको अउपर लगाने की ज़र्ण नहीं है बरकि इसको इसको जैसी पास में ले जाएंगे अपने आप खून इसको ड्रॉ कर लेगा बस इतने से खून की ज़रुत थी अब देखते हैं कि ये हमारी ब्लड शुगर सुबह क्या है तो हमारी ब्लड शुगर आज सुबह नब्बे है ये आप देख सकते हैं कि हर बार आप चेक करें तो आप इसको निकाल के फैक दें पर ऐसी कोई जरूरत नहीं है जब ये डल हो जाए आपको दर्द होने लगे आप फैक सकते हैं वैसे अगर आप नहीं चेक करनी है तो आप इसको दुबारा भी यूज कर सकते हैं बस ये है कि कोई और नहीं तो यह हो गई हमारी आज की morning sugar check अब मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगी की और कौन कौन से time आपको check करनी चाहिए और क्या number है जो अच्छे हैं अगर आपको diabetes है उसके लिए तो यह है morning blood sugar check